Good morning everyone, and today we are going to discuss the questions of exercise 5.3 and it's our third chapter named Matrices Continued. तो चलिए बिना किसी देरी के स्टार्ट करते हैं। हमारा फर्स्ट क्वेश्चन क्या कहता है, 6 11 1 2। इससे पहले हम इक्वेशन पढ़ लेते हैं। Using elementary row operations find the inverse of the following. मतलब हमें यूज़ किसका करना है, row operation, only on row operation, and इस पे फोकस करना है कि हमें रो ऑपरेशन का यूज़ करना है और निकालना क्या है, उसका इन्वर्स। अब देखो इन्वर्स निकालने के तीन चार मेथड हम अब तक पढ़ चुके हैं, कैसे A inverse is equal to adjoint of A upon determinant of A, right. और दूसरा मेथड था जब हम पॉलिनोमियल, हमें कोई इक्वेशन दी हुई थी कुछ इस टाइप की, उससे भी हम निकाल सकते थे क्या, ए इनवर्स, ठीक है। और अब ये तीसरा मेथड है जिसमें हम करेंगे कि कैसे हम इसको सॉल्व कर सकते हैं with using the operations, right. Only on row operation use करेंगे हम यहाँ पे, जैसे रो ऑपरेशंस होते हैं वैसे ही कॉलम ऑपरेशंस होते हैं। तो हमारा फर्स्ट क्वेश्चन क्या कहता है, 6 11 1 2। इसको सबसे पहले हम लेट कर लेंगे क्योंकि देखो जब भी हमारे पास कोई इक्वेशन होती है हमको उसको सबसे पहले कुछ नाम लेके चलना होता है। जब जैसे आप मान के चलो जब भी कोई छोटी सी चीज़ होती है हम उसको किसी ना किसी नाम से बुलाते हैं ना, इसको इसीलिए इसको भी हम एक नाम दे देंगे, वो नाम हमने दे दिया ए। अब इसको सॉल्व करने के लिए हम सबसे पहले क्या कहते हैं, A is equal to I of A. हमने इससे पिछली वीडियो में पढ़ा था कि आई ऑफ ए हम क्यों करते हैं। जैसे अगर मान लो किसी भी मैट्रिक्स को मेरे को मल्टीप्लाई करके, यानी कि ए इनवर्स चाहिए मेरे को किसी भी मैट्रिक्स में से, ए इनवर्स का मतलब क्या होता है, किसी भी मैट्रिक्स को एक्स से मल्टीप्लाई करो तो वो आई दे, तो वो एक्स क्या होता है, उसका इनवर्स होता है, राइट। अब देखो इसमें भी यही होगा। अब इस यहाँ पे प्रॉपर्टी लेके चले A is equal to I A, क्यों? क्योंकि किसी भी मैट्रिक्स को अगर हम आई ए से मल्टीप्लाई करें, मतलब आई से मल्टीप्लाई करें तो वही मैट्रिक्स देती है। तो यहाँ से हम ये प्रॉपर्टी लेके चले हैं, तो ए की वैल्यू हमने रख दी और आई की वैल्यू रख दी। इस वैल्यू को हमने ए को एज इट इज़ रखा है, वो क्यों आपको बाद में पता चल जाएगा। लेकिन अगर आपने इसे पिछली वीडियो में जो एग्जाम्पल कराए थे वो नहीं देखे हैं तो आप एक बार देख लेना, लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, ठीक है। अब ए की वैल्यू लिख दी। अब देखो रो ऑपरेशन यूज़ करना है तो फर्स्ट रो ऑपरेशन मैंने आपको क्या बताया था पिछली वीडियो में कि देखो जब भी हमें यहाँ पे इसको 1001 बनाना है तो सबसे पहले आपको क्या करना है, फर्स्ट प्लेस पे 1 बनाओ और रो ऑपरेशन लगा रहे हो तो कॉलम में पहले 0 बनाओ, यानी कि सेकंड रो में 0 बनाओ, राइट। फर्स्ट रो में 1 बनाओ, सेकंड में 0 बनाओ, क्योंकि अभी कौन सा बना रहे हैं, रो ऑपरेशन लगा रहे हैं। अगर कॉलम लगा रहे होते तो कॉलम में पहले 0 बनाते, राइट। तो हमने फर्स्ट पे 0 1 बनाने के लिए हमने क्या किया, इनको इंटरचेंज कर दिया आर वन और are to को आपस में।
याद रखना जो ऑपरेशन हम इस साइड लगा रहे हैं वही ऑपरेशन इस साइड लगेगा। जैसे मैंने इधर आर वन और आर टू को इंटरचेंज किया, सिक्स सिक्स इलेवन नीचे आ गया और वन टू ऊपर चला गया। सिमिलरली यहाँ पे वन ज़ीरो नीचे आ जाएगा और ज़ीरो वन ऊपर चला जाएगा, तो वो क्या होगा, ज़ीरो वन और वन ज़ीरो। इतनी बात क्लियर है? चलें, चलिए नेक्स्ट हमने क्या प्रॉपर्टी लगाई है। अब मेरे को यहाँ पे क्या बनाना है, ज़ीरो। जो मेरा मोटिव है मैं उसको साथ के साथ लेके चल रही हूँ ताकि मैं इजीली अपने टारगेट तक पहुँच सकूँ। तो मेरे को यहाँ बनाना है ज़ीरो। तो ज़ीरो बनाने के लिए मैं क्या करूँगी, इसको अगर मैं सी से मल्टीप्लाई करके, इसको अगर मैं सिक्स से मल्टीप्लाई करके इसमें से माइनस कर दूँ तो यहाँ ज़ीरो बन जाएगा। मैंने वही किया, क्या इस पे ऑपरेशन लगाना है ना, मतलब इसको ट्रीट करना है, इसको बदलना है, तो वही चीज़ आगे रखी, उस पर ही ऑपरेशन लगाया। क्या, R two tends to R two यानी कि six minus six R one यानी कि माइनस सिक्स इंटू वन, तो बन गई ज़ीरो। ध्यान रखना जो हमें चाहिए वो हम टारगेट लेके चलते हैं। टारगेट लेके चलने का मकसद ये होता है ताकि हम अपने क्वेश्चन के आंसर तक इजीली और फास्ट जल्दी से जल्दी पहुंच सकें। चलें, अब देखो इसने इतनी बात तो कह दी कि ये हमारा बन गया ज़ीरो। अब मैंने थर्ड चीज़ आपको क्या बताई थी, वन बना ली, ज़ीरो बना ली। उसके बाद क्या बनाना है, जब सेकंड वाली उस कॉलम की बात आएगी तो सेकंड वाली कॉलम में पहले वन बनाना है, ज़ीरो नहीं, यहाँ वाली ज़ीरो बाद में बनानी है, पहले यहाँ वाला वन बनाना है। तो उस वन को बनाने के लिए आप क्या कर सकते हो, या तो सीधा उस, अब देखो ये छोटी टर्म थी तो डायरेक्ट भी आंसर आ सकता है, लेकिन अगर आप स्टेप वाइज चलोगे तो आपका और भी जल्दी आंसर आ सकता है। तो मैंने यहाँ पे क्या किया है, इस टू को ज़ीरो बना दिया पहले, कर सकते हैं क्योंकि ये तो सिर्फ माइनस वन ही है, ऑलरेडी वन बना पड़ा है। ओके, तो हमने यहाँ पे अब क्या बना दिया, ज़ीरो। तो ज़ीरो कैसे बनाएंगे, अगर मैं आर वन पे ऑपरेशन इसको ज़ीरो बनाना है, क्योंकि देखो ये हम यहाँ ज़ीरो इसलिए बनाते हैं ताकि जब भी हम दूसरे से इसमें कोई ऑपरेशन लगाएं तो इस वाले वन पे कोई इफेक्ट ना हो। आई होप आप ये बात क्लियर होगी होगी कि अगर हम यहाँ पे ज़ीरो नहीं बनाएंगे तो इस वाले वन पे इफेक्ट पड़ेगा, तो हमारे इस वन को छेड़ने का कोई फ़ायदा ही नहीं होगा, राइट। तो इसीलिए पहले यहाँ वन बनाते हैं, यहाँ ज़ीरो बनाते हैं, और फिर मान लो अगर थ्री क्रॉस थ्री किया ना, नेक्स्ट वाले पे भी पहले ज़ीरो बनाएंगे। अब क्लियर है? तो अब मेरे को यहाँ पे ज़ीरो बनानी है, तो मैंने क्या किया, अगर देखो टू में से मैं नीचे वाली वन, क्योंकि रो लगानी है, नीचे वाली रो वन में को मैं टू से मल्टीप्लाई कर दूँ तो मेरा बन जाएगा काम, बन गई ज़ीरो। वही लगाया मैंने ऑपरेशन, क्या आर वन टेंड्स टू यानी कि two tends to two plus two into minus one, right. तो बन गया ज़ीरो। अब नीचे तो माइनस वन था, वन यानी कि ऑलरेडी बना पड़ा था, तो सीधा वन से मल्टीप्लाई कर दो, हमारी क्या टर्म बन गई, वन ज़ीरो ज़ीरो वन। हाँ, अब देखो ये टर्म साथ के साथ इधर भी यूज़ हो रही है, आर वन टेंड्स टू यानी कि ज़ीरो Zero plus two into one, तो यहाँ पे क्या लिख दिया टू। सिमिलरली ये कैसे आया, one plus two into minus of six, यहाँ पे क्या आ गया one plus minus of twelve, ये क्या बन गया माइनस ऑफ इलेवन। क्लियर होगी ये बात। चलिए हमारी क्या टर्म आ गई, one zero zero minus one बना पड़ा है ऑलरेडी। सीधा क्या करेंगे, माइनस या तो वन माइनस वन से मल्टीप्लाई कर दो या डिवाइड कर दो, कोई फ़र्क नहीं पड़ता, बनेगा तो हमारा वन ही। अब हमने क्या कर दिया, one zero zero one minus one से आर टू को मल्टीप्लाई किया था तो इस साइड भी होगा तो इस साइड भी कर दिया, और ये हमारी आ गई किसकी वैल्यू, देखो ए को किस एक्स से मल्टीप्लाई करें कि आई दे दे। अब याद आया कि मैं वो क्यों बता रही थी एक्स वाली टर्म, दिखाऊं। ए को किस से मल्टीप्लाई करें कि वो आई दे, ए इनवर्स से, तो ए इनवर्स की वैल्यू क्या आ गई, two minus eleven minus one और सिक्स। मैं आपको इजी से इजी वे में पढ़ाने की कोशिश कर रही हूँ ताकि आपके जो जनरल डाउट हैं वो पेपर में आपके सामने ना आए, ठीक है। अब देखो नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कहता है, सिक्स माइनस थ्री टू और वन, सेम वही रो रो ऑपरेशन लगाने हैं और इनवर्स निकालना है, किसका, रो ऑपरेशन की हेल्प से। तो सबसे पहले उसको कुछ नाम देंगे। जब आपका आपको किसी नाम से बुलाते हैं तो इस मैट्रिक्स को भी आपको कुछ ना कुछ नाम देना होगा ना, तो हमने इसको नाम दिया ए। वही प्रॉपर्टी लगाई, A is equal to I A, A की वैल्यू रखी, आई की वैल्यू रखी, ये आई की वैल्यू है और ये ए की वैल्यू है। तो अब देखो यहाँ बनाना है वन, राइट। वन बनाने का मेरे को कोई तरीका नहीं सूझ रहा। अगर मैं इसको थ्री से मल्टीप्लाई करके इसमें से माइनस कर देती हूँ तो वो मेरा ज़ीरो दे देगा, उसको तो मेरे को कोई फ़ायदा नहीं है ज़ीरो का, मेरे को बनाना है वन। अगर मैं इसको थ्री से मल्टीप्लाई करके फिर माइनस करती हूँ तब भी मेरे को वो ज़ीरो देगा, राइट। तो मेरे को वन तो मिल मिलने से रहा। तो मैंने क्या किया, इसको टू से डिवाइड किया सो that मेरे पास थ्री आ जाए, और अगर मैं थ्री को माइनस करूँगी तो मेरे पास वन आ जाएगा। मेरे को आगे एक स्टेप आगे की सोच के चलनी है। तो मैंने यहाँ पे क्या बनाया थ्री। यहाँ पे मेरे को मेन मोटिव मेरा पहले यहाँ वन बनाने का है, मेरे को कोई मतलब नहीं कि मेरे पास पीछे अभी क्या बनेगा, मेरे को फ़र्क सिर्फ इस बात से पड़ता है कि मेरे पास यहाँ क्या होना चाहिए, वन होना चाहिए। तो आगे हम स्टार्ट करते हैं। हमने बनाया क्या यहाँ पे थ्री। थ्री बनाने के लिए क्या किया मैंने, R one tends to R one by R two, तो आर वन बाई टू किया, six by two three minus three by two, यहाँ पे यहाँ पे भी बाई टू होएगा तो वन बाई टू और ज़ीरो बाई टू। इतनी बात क्लियर है। अब मेरे को दोबारा दूसरे स्टेप में क्या करना था, सोच के बताओ।
चलिए तो हमें यहाँ पे करना था इसको वन वन बनाने के लिए इसमें से ये प्लस कर दूंगी तो मेरा वन बन जाएगा। तो मैंने क्या किया, R one tends to R one plus R two, मेरा यहाँ पे वन बन गया। फर्स्ट टारगेट मेरा हो गया फुलफिल। इसमें ये ऐड करूँगी तो वन बाई टू, इसमें ये ऐड करूँगी तो वन। क्लियर है इतनी बात? अब यहाँ बनानी है ज़ीरो। ज़ीरो बनाने के लिए क्या करूँगी, इसको अगर मैं टू से मल्टीप्लाई करके ये ऐड कर दूँ तो बन गई मेरी ज़ीरो। देखो minus two plus two into one क्या बन गई, ज़ीरो। फोकस जिस जिस चीज़ पे करना है, जो जो चीज़ बनानी है उसी पे फोकस लेके चलते हैं। तो R two tends to R two plus two R one मेरी यहाँ पे ज़ीरो बन गई। इसमें भी सेम वही ऑपरेशन लगाया, are to यानी कि zero plus two R one यानी कि वन, बची क्या वन, तो वन बन गया। Similarly one plus two into one ये बन गया थ्री और ये आ गया थ्री। इतनी बात क्लियर है, ये हो कैसे रहे हैं? छोटी छोटी सी कैलकुलेशन है, बहुत अच्छे एक एक दो दो नंबर में आ जाता है, बहुत अच्छे मार्क्स देके जाते हैं, मतलब कटने मार्क्स कटने की गुंजाइश बहुत ही कम होती है इन क्वेश्चंस में। तो यहाँ से अब देखो ये मेरे को क्या बना देती है, दो ज़ीरो। अब देखो मैंने आपको पीछे बताया था जब हम डिटर्न ए इनवर्स निकालते थे, ए इनवर्स निकालते थे सिंपल ए इनवर्स, तो उसमें क्या करते थे, adjoint of A upon determinant of A. तो सबसे पहले हम क्या चेक करते थे कि क्या मेरा डिटर्मिनेंट ए ज़ीरो है या नहीं है। अगर वो ज़ीरो होता तो, तो यानी कि सिंगुलर होता था, और ज़ीरो को अगर मैं एडजॉइंट ऑफ ए के बाय में लगाऊंगी तो वो क्या दे देता है, adjoint of A by zero क्या हो जाता है, इन्फिनिटी। और क्या इन्फिनिटी फिक्स होता है, नहीं होता, तो इसीलिए ए इनवर्स एग्जिस्ट ही नहीं करता था। अब देखो यहाँ पे भी दो टर्म पे ज़ीरो बन गई है, दो टर्म पे ज़ीरो का मतलब मेरे को डिटर्मिनेंट की प्रॉपर्टी याद आती है इससे। डिटर्मिनेंट की प्रॉपर्टी क्या कहती है, अगर मेरी एक रो या एक कॉलम ज़ीरो हो जाती है तो मेरा पूरा डिटर्मिनेंट ज़ीरो हो जाता है। डिटर्मिनेंट अब दोबारा उसको इससे रिलेट करो, डिटर्मिनेंट के ज़ीरो होने का मतलब adjoint A upon determinant A Z A zero, Z A zero होने का मतलब इन्फिनिटी, और इन्फिनिटी का मतलब ए इनवर्स एग्जिस्ट नहीं करता। तो यहाँ पे भी वही केस होगा कि ए इनवर्स में एग्जिस्ट, मैट्रिक्स एग्जिस्ट नहीं करेगी, तो इसीलिए ये हमारा क्वेश्चन हो जाता है यहीं पे ख़त्म। अब थर्ड क्वेश्चन क्या कहता है, टू फाइव वन थ्री, सबसे पहले नाम देंगे, उसके बाद A is equal to I A लगाएंगे। I hope आपने पहले दो क्वेश्चन अच्छे से देख लिए होंगे। तो थर्ड क्वेश्चन में हम थोड़ा सा डायरेक्ट चलेंगे। क्या करेंगे, यहाँ पे बनाना है वन, वन बनाने के लिए क्या किया, इसमें से माइनस कर दिया, दोनों साइड होगा तो टू माइनस वन वन और फाइव माइनस थ्री टू, यहाँ पे वन माइनस ज़ीरो वन और Zero minus one minus one, right. इतनी बात क्लियर है। वन बन गया। सेकंड टारगेट यहाँ पे जीरो बनाने का। जीरो बनाने के लिए क्या करेंगे, इसमें से ये माइनस करो, R two tends to R two minus R one. I hope ये आपको अब ऑपरेशन लगाने बिल्कुल ईजी लग रहे होंगे। तो मेरा पढ़ाने का मकसद भी यही है कि आपको अच्छे से अच्छा कंटेंट बिल्कुल इजी वे में समझ आए। तो ज़ीरो बन गई हमारे पास। अब देखो वन बना पड़ा है, कोई टेंशन नहीं, बची क्या यहाँ ज़ीरो। ज़ीरो बनाने के लिए क्या करेंगे, इसमें से ये माइनस कर दूँ मैं, मेरे पास ओनली ऑन रो ऑपरेशन लगाने हैं, तो R two R one tends to R one minus two R two, तो वो यहाँ पे भी बन गई ज़ीरो। जो ऑपरेशन यहाँ लगाया वो भी यहाँ भी लगाओ। तो आर वन, आर वन क्या था, one minus minus one into two, ये क्या बन गया थ्री। सिमिलरली यहाँ पे minus one minus two into two क्या बन गया, माइनस ऑफ फाइव, तो ये बन गया माइनस ऑफ फाइव। अब वन ज़ीरो ज़ीरो वन, ए को किसी से मल्टीप्लाई करने पर अगर आई आ रहा है तो वो इसके साथ वाली टर्म क्या होगी, ए इनवर्स। क्लियर है बात। अब चलते हैं फोर्थ क्वेश्चन की तरफ। स्टार्ट होती हैं हमारी थ्री क्रॉस थ्री की मैट्रिसेस। थ्री क्रॉस थ्री की फर्स्ट मैट्रिसेस क्या कहती है, zero one two one two three three one one. First देती है ये ए मानेंगे। ए मानने के बाद हम क्या, हमारा जनरल ओपिनियन क्या रहता है कि A is equal to I A. सबसे पहले ए की वैल्यू पुट की, आई की वैल्यू पुट की और ए लिख दिया। क्या बनाना है फर्स्ट पे वन, लेकिन यहाँ पे तो जीरो है, लेकिन मेरे को नीचे क्या दिख रहा है, वन दिख रहा है, इंटरचेंज कर दूँ, ठीक है, तो मैंने कर दिया इंटरचेंज, कोई फ़र्क नहीं पड़ा। अब देखो जी वन बना दिया, ज़ीरो बना पड़ा है, तो यहाँ पे क्या बनाना पड़ेगा, याद आया ज़ीरो, तो मैंने ज़ीरो बनाया यहाँ पे। ज़ीरो बनाने के लिए क्या किया, अगर मैं इसमें को थ्री से मल्टीप्लाई करके ये माइनस कर दूँ तो हो जाएगा। तो मैंने क्या किया, R three tends to R three minus, हाँ जिसको चेंज करना है वो उस पर ही ऑपरेशन लगेगा, जिस दोबारा सुनो, जिसको चेंज करना है उस पर ही ऑपरेशन लगेगा। तो आर थ्री को चेंज करना है, R three tends to R three minus three R one, बन गई ज़ीरो। अब देखो आर थ्री, यहाँ पे भी आर थ्री में ऑपरेशन लगेगा, R three tends to R three minus three R one, R three minus three R one, तो क्या बन गया माइनस थ्री, तो वन। अब देखो साथ के साथ दोनों साइड ऑपरेशन पैरेलली चल रहे हैं, आपको भी पैरेलली ही चलाने हैं। अब यहाँ पे वन बना पड़ा है, कोई टेंशन की बात नहीं, यहाँ पे क्या बनानी पड़ेगी ज़ीरो। ज़ीरो बनाने के लिए क्या करेंगे, इसको हम मेन मोटिव क्या होता है, वन ज़ीरो ज़ीरो बना लिया, यहाँ पे बीच में वन क्यों बनाते हैं, पहले ज़ीरो क्यों नहीं बनाते। देखो अगर यहाँ हम पहले ही ज़ीरो बना लेंगे और वन बाद में बनाने की कोशिश करेंगे तो मेरा जब भी मैं दूसरे ऑपरेशन में चेंज करने की कोशिश करूँगी तो वन एक ऐसी चीज़ है जिसको हम किसी से मल्टीप्लाई करके, मतलब हमें जो डिज़ायरेबल चाहिए उसी से मल्टीप्लाई करके माइनस कर सकते हैं। लेकिन अगर कोई और चीज़ होगी, बाई चांस यहाँ थ्री बाई फाइव होता तो यहाँ डिज़ायरेबल चीज़ के लिए पहले हमें किसी चीज़ से मल्टीप्लाई करना पड़ता फाइव से, ठीक है, फिर उसको थ्री से डिवाइड करना पड़ता और मेरे को टू काटना है तो उसमें से टू माइनस करना पड़ता, राइट। तो इसीलिए इतना हमारे पास ना हो, हम क्या बनाते हैं सबसे पहले बीच वाली टर्म वन, तो वन बनाई हमने, उसके बाद ज़ीरो बनाई। ज़ीरो कैसे, R two tends to R two, R one tends to R one minus two R one, R two, ठीक है, R two, R one tends to R one minus two R two. हाँ, मैंने आपको एक टर्म बताई थी कि आप एक टाइम में दो ऑपरेशन लगा सकते हो, मैंने ये वाला लगा दिया, आप साथ के साथ ये वाला ऑपरेशन भी लगा सकते थे, R three tends to R three plus five R two, क्योंकि ये भी तो प्लस करना है, यहाँ पे भी तो ज़ीरो बनानी है, लेकिन मैंने अलग अलग किया है सिर्फ इस क्वेश्चन में। अगले जितने भी क्वेश्चंस होंगे वो आपको मैं डायरेक्ट करवाऊंगी और डायरेक्ट ही आपको पेपर में करना है, क्योंकि आपके पास एग्जाम में टाइम नहीं बचेगा और अगर बच भी गया तो आप इनको रिवाइज कर लेना एक बार, ठीक है। मेरे पास क्या बचा है यहाँ पे, वैसे मेरे पास तो पेपर में बहुत टाइम बच गया था, आपके पास भी बच जाना चाहिए अगर आपने अच्छे से प्रैक्टिस की है तो। तो यहाँ पे भी यही ऑपरेशन लगेगा, R one tends to R one minus two R two, R one tends to R one minus two R two, ये वन माइनस टू, ये वन और ये भी ज़ीरो, ठीक है। अब आर थ्री पे आ जाते हैं, R three tends to R three plus five R two लगाओ, इसमें से ये करो, देखो इसका ज़ीरो का कोई इफेक्ट पड़ेगा नहीं पड़ेगा, और इसका वन का पड़ेगा सिर्फ, इस वन के कारण यहाँ पे ज़ीरो बन गया, और यहाँ पे क्या बनेगा फाइव, और यहाँ पे माइनस थ्री और वन, क्योंकि ज़ीरो का तो कोई इफेक्ट ही नहीं पड़ रहा। अब बात करते हैं यहाँ पे कहाँ बनाना है वन, अब आप बताओ मेरे को, यहाँ पे वन बनाना है, डायरेक्ट बन जाएगा अगर टू से डिवाइड कर दूँ, राइट, बन जाएगा, लेकिन उससे पहले यहाँ पे टू पड़ा है, बिल्कुल ईजी है, अगर मैं इसमें से ये माइनस कर दूँ, बनी बनाई इक्वेशन पड़ी है, क्यों उसका फ़ायदा ना लें हम, ठीक है। तो हमने उसका फ़ायदा लेने के लिए क्या किया, R two tends to R two plus R minus R three कर दिया, मतलब ये ऑपरेशन पहले लगा दिया, बाद में, बाद की जगह हमने पहले लगा दिया, तो हमारी यहाँ ज़ीरो बन गई। अब देखो, अब तो मेरे को ये चेंज करना ज़रूरी है, क्योंकि अगर मैंने इसको चेंज नहीं किया, वन, वन यहाँ नहीं बनाया, तो मेरी बाकी टर्म्स ख़राब होने का ख़तरा है। तो मैंने यहाँ पे वन बनाने के लिए क्या किया, R three tends to R three divided by two, तो बन गई मेरी वन सारी, इसको भी आर थ्री बाई टू कर दिया, तो मेरी यहाँ पे क्या बन गई five by two minus three by two one by two, और इंटू में ए चल रहा है। अब यहाँ पे वन बन गया, सिर्फ इसको ज़ीरो बनाना है, इसमें से ये माइनस कर दो, यहाँ पे कोई इफेक्ट नहीं पड़ेगा, पड़ेगा नहीं है, तो अब इस ये भी ज़ीरो बन गया, और मेरी सारी टर्म क्या आ गई one zero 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 one zero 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 one, और इसमें से ये प्लस किया था क्या आया वन बाई टू, ये प्लस किया माइनस वन बाई टू, ये प्लस किया वन बाई टू, सारी टर्म्स की आ गई। किसी भी ए को अगर एक एक्स टर्म से मल्टीप्लाई करें तो आई देती है, तो उसका मतलब क्या है, जो साइड वाली टर्म है वो ए इनवर्स है। इतनी बात क्लियर है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा खुद करेंगे हम लाइव। तो देखो हमारे पास क्या टर्म थी, one minus one two zero two minus three three minus two और फोर। सबसे पहले इसको मान लेते हैं हर बार की तरह ए, क्या मानेंगे ए, तो हमारे पास क्या आया, A is equal to one minus one two zero two minus three three minus two four. अब देखो सबसे पहले टर्म लेट क्या करते हैं हम, A is equal to I of A. तो क्या आया, ए की वैल्यू क्या है मेरे पास, one zero three minus one two minus two two minus three four. इतनी बात क्लियर है। आई की वैल्यू क्या है, one zero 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 one zero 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 one into A. यहाँ वन बनाना है बना पड़ा है, यहाँ जीरो बनानी है बनी पड़ी है, यहाँ पे बनाना है जीरो, जीरो बनाने के लिए क्या करेंगे, आर थ्री पे चेंज करना है, R three tends to R three minus three R one कर सकते हैं। चलिए क्या होगा, one minus one two zero two minus three as it is, three में से वन माइनस थ्री गए, zero minus two minus minus one into three यही आएगा, four four minus three into two यही आएगी टर्म। इधर क्या बनेगी, one zero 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 one zero, यहाँ पे माइनस थ्री ज़ीरो वन और ए, इतनी टर्म सही है। इसको सॉल्व करके लिखेंगे तो यहाँ पे क्या बन जाएगा, प्लस के थ्री माइनस के टू यानी कि प्लस के वन, और यहाँ पे क्या बनेगा हमारे पास माइनस के फोर और minus six, plus four minus six क्या बन जाएगा माइनस के टू, तो इसको लिख सकते हैं डायरेक्ट माइनस के टू। अब देखो इतनी टर्म बन गई। अब यहाँ पे क्या बनाना है वन, इसमें से अगर ये माइनस करूँगी, इसमें से अगर ये टर्म माइनस करूँगी तो यहाँ पे ज़ीरो ख़राब होगी। समझ रहे हो अब कैसे करती हूँ मैं क्वेश्चंस। यहाँ पे अगर मैं इसको चेंज करूँगी, आप भी ध्यान देखकर चलो, अगर इसमें से ये चेंज करूँगी तो यहाँ पे ज़ीरो ख़राब होगी, और इसमें से अगर ये माइनस करूँगी तो इस ज़ीरो पे कोई इफेक्ट नहीं पड़ेगा। इतनी बात क्लियर है। तो मैंने क्या किया, R two tends to R two minus R three. R one क्यों नहीं किया, समझ आया? अब वन माइनस वन टू, इस पर इफेक्ट पड़ेगा नहीं पड़ेगा, टू माइनस वन वन और माइनस थ्री माइनस प्लस के टू हो जाएगी तो minus of one zero one minus of two. इतनी बात क्लियर है? वन ज़ीरो ज़ीरो, अब देखो टू में से थ्री माइनस करना है तो ये प्लस के थ्री हो जाएगा, वन और ये माइनस करना है तो minus of one, minus three zero one और ए। अब हमारी क्या टर्म आएगी, इसको करना है ज़ीरो, इसको ज़ीरो बनाने के लिए क्या करेंगे, इसमें ऐड कर देंगे, कोई यहाँ पे कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा, और इसको सब्ट्रैक्ट कर देंगे। तो एक साथ दो ऑपरेशन लगा रही हूँ, क्या R one tends to R one plus R two and R three tends to R three minus R two. इतनी बात क्लियर है? चलो वन माइनस सॉरी वन, इसमें से ये करो ज़ीरो बन गया, इसमें से ये करो ऐड, क्या बनेगा, प्लस के वन। अब third term, second term as it is, second row as it is, यहाँ माइनस वन। अब थर्ड रो क्या कहती है, R three minus R two, इसमें से ये माइनस करो, कुछ फ़र्क नहीं पड़ेगा। ये आपको समझ आ रहा है ना साथ के साथ, तो एक लाइक ज़रूर करना आप। तो ये क्या बन गई हमारे पास, ज़ीरो ज़ीरो, और इसमें से ये करेंगे माइनस तो क्या आएगा, minus of one, one one plus three क्या होगा, फोर हो जाएगा क्योंकि प्लस करना है, आर वन पे ऑपरेशन लग रहा है, और ये आ जाएगा वन, और ये प्लस के करेंगे minus one, three one minus one. इसमें से ये सब्ट्रैक्ट करना है, थ्री में से टू करना है सब्ट्रैक्ट, थ्री में से टू सब्ट्रैक्ट करो तो क्या आएगा, माइनस सिक्स माइनस वन और प्लस के टू ए। अब क्या करना है, यहाँ पे क्या बनानी है, वन, वो तो वन बाद में भी बन जाएगा, उसकी कोई चिंता वाली बात नहीं है। सबसे पहले इनको क्या कर लेते हैं हम, ख़त्म। तो फर्स्ट को ख़त्म करने के लिए क्या करेंगे, R one tends to R one plus R three and आ देखो आर टू करूँगी अगर मैं तो ये वन यहाँ पे वन बना देगा, इसलिए मेरे को क्या करना पड़ेगा, आर थ्री। आई होप आपको एक क्लियर हो रहे होंगे क्वेश्चन। और आर टू में क्या ऑपरेशन लगाऊँ, आर टू में से ये माइनस कर दूँ, R two tends to R two minus R three, क्योंकि यहाँ पे ज़ीरो ऑलरेडी हम बना चुके हैं तो इसलिए हमारा ऊपर कोई इफेक्ट नहीं पड़ेगा। वन ज़ीरो, इसमें से ये प्लस किया तो ज़ीरो, और इसमें से ये माइनस किया तो ज़ीरो वन और ज़ीरो, ज़ीरो ज़ीरो माइनस वन आएगा क्योंकि अभी थर्ड पे ऑपरेशन नहीं लगा।
क्या बनेगा इधर? R one plus R three, four minus two बनेगा, ये ज़ीरो, और यहाँ पे क्या बनेगा हमारे पास? माइनस वन प्लस टू क्या बनेगा? वन। सेकंड में क्या ऑपरेशन लगाया? R two minus R three, minus करेंगे नाइन, माइनस करेंगे टू और minus of three, minus six, minus one और टू, और यहाँ पे बन जाएगा ए। इतनी बात क्लियर है? बहुत इजी क्वेश्चंस हैं, आप इजीली इनको टैकल कर सकते हो। अब बात करते हैं लास्ट टर्म की, इसको बनाना है वन। वन बनाने के लिए क्या करोगे, सीधा माइनस वन से मल्टीप्लाई कर दो, क्या बन जाएगा वन, वन जीरो जीरो, यानी कि R three tends to minus one R three, zero one zero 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 one. बिल्कुल इजी क्वेश्चंस थे। और यहाँ पे मेरी टर्म क्या बन जाती है, minus two zero one nine two minus three six one minus of two A. A को किसी मैट्रिक्स से मल्टीप्लाई करने पर अगर मेरे को आई मिल रहा है तो वो टर्म क्या होगी, ए इनवर्स। तो ए इनवर्स की वैल्यू क्या आई, minus two zero one two nine two minus three six one minus of two. किसी भी चीज़ का रट्टा नहीं लगाना है, समझने की कोशिश करनी है कि वो चीज़ आखिर आई कहाँ से। तो इस तरह ये मेरा क्या हो जाता है आंसर, राइट। तो चलिए हम मिलते हैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में हमारी लास्ट एक्सरसाइज के साथ, एक्सरसाइज 5.4 के साथ, जिसमें हम एक्सरसाइज 5.4 के कुछ एग्जांपल्स और क्वेश्चंस करेंगे। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you, keep watching and stay tune with us if you like the video.